Kali mirch ke fayde. दोस्तों, काली मिर्च को किंग ऑफ स्पाइसेस माना जाता है। इसे हम मसाले के रूप में तो यूज करते ही हैं, पर आपको जानकर ये हैरानी होगी कि काली मिर्च कई बीमारियों के लिए अचूक दवा का भी काम करती है। आइए जानते हैं इसके फायदे। काली मिर्च हमारी आंखों की रोशनी बढ़ाने में बहुत ही उपयोगी है। पिसी हुई काली मिर्च में शक्कर और घी मिलाकर रोज खाने से आंखों की कमजोरी दूर होती है और आईसाइट बढ़ती है। अर्थराइटिस के लोग रोगियों के लिए तो काली मिर्च प्रकृति का एक वरदान है। तिल के तेल में काली मिर्च का पाउडर मिलाकर गर्म कीजिए और जब यह गुनगुना रह जाए तो जोड़ों पर इस तेल से मालिश कीजिए। अर्थराइटिस से जुड़ी सारी समस्याएं जैसे जोड़ों की सूजन, ऐंठन और दर्द में आपको काफी राहत मिलेगी। सूखी खांसी होने पर काली मिर्च और मिश्री मुंह में रखकर धीरे-धीरे चूसने से सूखी खांसी ठीक हो जाती है। काली मिर्च हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र को बहुत स्ट्रॉन्ग बना देती है। काली मिर्च को छाछ के साथ यानी लस्सी के साथ लेने से अपच की समस्या दूर हो जाती है। यदि आपके पेट में गैस बहुत बनती है तो एक ग्लास पानी में एक नींबू का रस और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाकर रोज पीने से पेट में गैस बनना बंद हो जाता है। पेट में दर्द होने पर काली मिर्च, हींग और सौंठ को बराबर मात्रा में लेकर पीस लें और फिर इस चूर्ण का आधा चम्मच गर्म पानी के साथ लें। पेट दर्द 10 से 20 मिनट में उड़नछू हो जाएगा। बवासीर यानी पाइल्स होने पर काली मिर्च और काला नमक सुबह दही में मिलाकर लेने से काफी आराम मिलता है। काली मिर्च हमारे दिमाग के लिए भी, हमारे ब्रेन के लिए भी एक टॉनिक का काम करती है। एक चुटकी पिसी हुई काली मिर्च शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से तनाव दूर होता है, मेमोरी बढ़ती है और दिमागी कमजोरी कम हो जाती है। बुखार होने पर आधा चम्मच काली मिर्च और दो चम्मच शक्कर पानी में घोलकर पी जाइए, बुखार उतर जाएगा। पेट में कीड़े होने पर छाछ में काली मिर्च और नमक मिलाकर पीने से पेट के कीड़े दूर हो जाते हैं। यदि आप हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से परेशान हैं तो रोज खाना खाने के बाद एक गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच काली मिर्च डालकर पीजिए, ब्लड प्रेशर हमेशा कंट्रोल में रहेगा।
गला खराब या जुकाम होने पर kali mirch पाउडर को दूध में उबालकर या फिर शहद में मिलाकर खाएँ, बहुत फ़ायदा होगा। एस्थमा के पेशेंट्स भी अगर kali mirch को डेली यूज़ करेंगे तो अटैक्स की फ्रिक्वेंसी बहुत कम हो जाएगी। kali mirch में नमक मिलाकर दांतों पर मालिश करने से दांतों का पीलापन दूर हो जाता है, मसूड़ों की सूजन दूर होती है और दांत के दर्द तथा पायरिया रोग में भी बहुत लाभ मिलता है। kali mirch में vitamin C, vitamin A, flavonoids और कैरोटीन आदि एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, जिसके कारण ये अनेक प्रकार के कैंसर से भी हमारी सुरक्षा करती है। kali mirch वेट लूज करने में भी बहुत सहायक है। इसमें कुछ ऐसे कंपाउंड्स पाए जाते हैं जो हमारे शरीर में मौजूद अतिरिक्त फैट यानी चर्बी को ब्रेक डाउन करके उनको फ्लश आउट कर देते हैं। तो यदि आप भी अपने शरीर से एक्स्ट्रा फैट को हटाना चाहते हैं तो kali mirch को अपनी डेली डाइट का हिस्सा ज़रूर बना लीजिए। kali mirch को अगर आप अपनी स्किन पर स्क्रब की तरह से यूज़ करेंगे तो स्किन के सारे डेड सेल्स निकल जाएँगे और आपकी स्किन एकदम चमकदार हो जाएगी। अगर आपके बाल गिर रहे हैं तो kali mirch को प्याज के रस यानी अनियन जूस में मिलाकर अपनी स्कैल्प पर हफ़्ते में दो बार आधे घंटे के लिए लगा लीजिए, बाल गिरना बंद हो जाएँगे और नए बाल भी उगने लगेंगे। अगर आपके बालों में डेंड्रफ या रूसी हो गई है तो kali mirch को दही में मिलाकर अपने बालों में लगाइए, बहुत फ़ायदा होगा। तो ये थे kali mirch के बहुत सारे फ़ायदे। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स भी हमें दीजिए। और अधिक हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को।